नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल नॉलेज पंडित पर। दोस्तों मैं रंजीत पांडे आपके लिए लेकर आ रहा हूं साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट रिपीटेड क्वेश्चन और ये सीरीज है 2000 प्रश्नों की। तो आज के प्रश्न हम आपके सामने लेकर आए हैं। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा और पुरानी वीडियोस देखने के लिए प्लेलिस्ट में सबको एक साथ मैंने कर दिया है, आप प्लेलिस्ट देख सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। हर एग्जाम के लिए मास्टर वीडियो है तो अपने ग्रुप में जरूर शेयर करिएगा। सबसे पहला प्रश्न आप देख रहे हैं, पादप कोशिका में लचीलापन का कारण क्या होता है? तो पादप कोशिकाओं में लचीलेपन का मुख्य कारण होता है स्थूलोतक उपस्थित होना। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन है, मनीला हेम्प किसका उदाहरण है? मनीला हेम्प किसका उदाहरण है? तो मनीला हेम्प जो है ये फ्लोएम रेशे का उदाहरण है। ऑप्शन नंबर फ्लोएम रेशा डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर फ्लोएम रेशा मनीला हेम्प का उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है, शब्द जाइलम का गठन किसने किया था? जाइलम शब्द किसने दिया था? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो जाइलम शब्द जो है नजेली नामक वैज्ञानिक ने दिया था। ऑप्शन नंबर नजेली सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिग्निन का स्थूलंक कितने प्रकार का होता है? लिग्निन का स्थूलंक कितने प्रकार का होता है? तो लिग्निन का स्थूलंक जो है यह पांच प्रकार से होता है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। ये सभी पादप ऊतकों के प्रकारों के ऑप्शन है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट के क्रिस्टल को हम क्या कहते हैं? कैल्शियम कार्बोनेट के क्रिस्टल को हम क्या कहते हैं? तो कैल्शियम कार्बोनेट के क्रिस्टल स्टोलिथ कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, स्टोलिथ कहलाते हैं कैल्शियम कार्बोनेट के क्रिस्टल। निम्न में से रबर का स्रोत क्या है? रबर इनमें से किससे प्राप्त होता है? तो रबर का स्रोत इनमें से जो है हीविया प्लांट है। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एस्टेरोस्केलेरेडियस किसमें पाई जाती है? एस्टेरोस्केलेरिडियस किसमें पाई जाती है? तो एस्टेरोस्केलेरिडियस जो है यह चाय की पत्ती में पाई जाती है। ऑप्शन नंबर चाय की पत्ती सही उत्तर हो जाएगा। मृदुतक कोशिकाओं की कोशिका भित्ति कैसी होती है? तो मृदुतक कोशिकाओं की कोशिका भित्ति जो होती है वह सेलुलोज ही होती है। ऑप्शन नंबर सेलुलोज सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपचर्म की विशेषता क्या होती है? उपचर्म की विशेषता क्या होती है? तो उपचर्म की विशेषता मरुद्भिद, ऑप्शन नंबर मरुद्भिद राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंड आच्छद किसे कहते हैं? मंड आच्छद इनमें से किसे कहते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा अंतस्त्वचा। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, मंड आच्छद अंतस्त्वचा को कहते हैं। फेलोजन क्या है? फेलोजन क्या है? तो राइट आंसर हो जाएगा फेलोजन एक काक एधा है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा।
वार्षिक वलय कहाँ पर पाए जाते हैं? सही उत्तर क्या है? तो वार्षिक वलय जो है मौसम एक समान रहता है वहां के पेड़ों में पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर मौसम एक समान रहता है तो वार्षिक वलय पेड़ों में उभर कर आते हैं, जिससे हमें पेड़ों की आयु का पता चलता है। पेरीडर्म किससे संबंधित है? पेरीडर्म इनमें से किससे संबंधित है? तो पेरीडर्म जो है कॉर्क, कॉर्क कैम्बियम और दूसरा वलकुट। प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह पेरीडर्म कहलाता है। कैलोस क्या कहलाता है? कैलोस इनमें से किसे कहेंगे? तो कैलोस कार्बो-, कार्बोहाइड्रेट को कहते हैं। ऑप्शन नंबर कार्बोहाइड्रेट सही उत्तर हो जाएगा। जिम्नोस्पर्म के फ्लोएम में क्या अनुपस्थित होता है? जिम्नोस्पर्म के फ्लोएम में क्या अनुपस्थित होता है? तो सहकोशिका की अनुपस्थिति, ऑप्शन नंबर राइट आंसर हो जाएगा। सहकोशिका की अनुपस्थिति जिम्नोस्पर्म के फ्लोएम में अनुपस्थित होता है। एक जीन एक एंजाइम संकल्पना किसने दी थी? एक जीन एक एंजाइम संकल्पना किसने दी थी? तो एक जीन एक एंजाइम संकल्पना बीडल और टेटम ने दी थी। ऑप्शन नंबर बीडल और टेटम सही उत्तर हो जाएगा। निम्न में से एक प्रारूपिक गुणसूत्र का भाग कौन सा नहीं है? तो प्रारूपिक गुणसूत्र का भाग इनमें से नहीं है, वह है तंतुओतक। Option number B right answer हो जाएगा तंतुओतक। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से लिंग सहलग्न विकार कौन सा है? लिंग सहलग्न विकार इनमें से कौन सा है? तो टर्नर सिंड्रोम लिंग सहलग्न विकार है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर है। मेंडलवाद के पुनः खोजकर्ता कौन थे? मेंडलवाद के पुनः खोजकर्ता कौन थे? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ह्यूगो डिब्रीज, कॉरेंस और शेरमेक। इन लोगों ने फिर से मेंडलवाद को दोबारा से खोजा। राइट आंसर हो जाएगा, मतलब उनके शोधों पर दोबारा से रिसर्च किया। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, इनमें से कौन सा विषम युग्मजी है? इनमें से कौन विषम युग्मजी है? तो टीटी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, यह विषम युग्मजी है। पाइसम सटाइवम का सामान्य वानस्पतिक नाम क्या है? तो पाइसम सटाइवम को हम उद्यान मटर के रूप में जानते हैं। Option number D right answer हो जाएगा। मनुष्य के एक केंद्रक प्रारूप में अलिंग सूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो मनुष्य के एक केंद्रक प्रारूप में अलिंग सूत्रों की संख्या 44 होती है। राइट आंसर हो जाएगा। जीवों के अगुणित गुणसूत्रों के सेट या जीनों को क्या कहते हैं? तो जीवों के अगुणित गुणसूत्र या सेटों के या जीनों को जो है, हम जीनोम के नाम से जानते हैं। सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, लक्षणों को नियंत्रित करने वाली आधुनिक इकाई क्या कहलाती है? तो लक्षणों को नियंत्रण करने वाली आधुनिक इकाई जीन कहलाती है। ऑप्शन नंबर जीन सही उत्तर है। जीन तथा जेनेटिक्स पदों का उपयोग सर्वप्रथम किन किन ने किया था? तो जीन तथा जेनेटिक्स पदों का उपयोग सर्वप्रथम जो है जोहानसन और बेटन ने कहा था, बेटसन, जॉनसन और बेटसन ने किया था। अगला प्रश्न है, जैव प्रौद्योगिकी शब्द का नाम किस वैज्ञानिक ने दिया है? तो जैव प्रौद्योगिकी शब्द का नाम जो है कार्ल, किसने दिया है? Karl Ereky. Option number C प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। प्रतिजैविक पेनिसिलिन इनमें से किससे प्राप्त की जाती है? तो पेनिसिलिन प्रतिजैविक के रूप में जो प्रयोग होती है वह पेनिसिलियम नोटेटम से प्राप्त की जाती है।
रॉसलिन संस्था जो कि एडिनबर्ग में है, इसके वैज्ञानिक ने भेड़ के प्रतिरूप डॉली को बनाने में सफलता प्राप्त की थी। इनका नाम क्या है? तो भेड़ के प्रारूप जिसका नाम डॉली था, पहली क्लोन भेड़ थी, इनका नाम था Ian Wilmut. Option number Ian Wilmut सही उत्तर हो जाएगा। जीवाणुओं में उपस्थित अतिरिक्त वर्तुल डीएनए को क्या कहते हैं? तो जीवाणुओं में उपस्थित अतिरिक्त वर्तुल डीएनए जो है प्लाज्मिड के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन नंबर प्लाज्मिड सही उत्तर है। पर्यावरण में उग रहे किसी पादप का संबंध किससे होता है? तो पर्यावरण में उग रहे किसी पादप का संबंध उस क्षेत्र की मृदा से, उस क्षेत्र में उपलब्ध प्रकाश से, क्षेत्र के अन्य पादपों से। उपरोक्त सभी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। प्राकृतिक प्रकृति में ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? तो प्रकृति में ऊर्जा का मुख्य स्रोत सूर्य है, राइट आंसर हो जाएगा। ग्रीन हाउस प्रभाव किस गैस की वायुमंडल में सांद्रता बढ़ाने से उत्पन्न होता है? तो ग्रीन हाउस प्रभाव जो है यह कार्बन डाइऑक्साइड गैस की वायुमंडल में सांद्रता बढ़ाने से उत्पन्न होता है। प्रकृति में जैविक क्रियाओं हेतु उपलब्ध जल की प्रतिशतता कितनी है? तो जैविक क्रियाओं हेतु प्रकृति में उपलब्ध जल की प्रतिशतता एक प्रतिशत है, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, जीन निम्न में से किससे बने होते हैं? तो जीन जो है डीएनए से बने होते हैं, राइट आंसर हो जाएगा डीएनए। निम्न में से कौन सा तत्व पौधों का सूक्ष्म पोषक है? तो बोरोन पोषक तत्व जो है पौधों का सूक्ष्म पोषक है। इनमें से वर्मी कंपोस्ट बनाने वाला जीव कौन सा है? तो केंचुआ वर्मी कंपोस्ट बनाने वाला जीव है। अविकल्पी परजीवी समूह कौन सा है? तो अविकल्पी परजीवी समूह जो है विषाणु है, राइट आंसर हो जाएगा। एड्स के उपचार हेतु निम्न में से किस प्रकार की औषधियों का उपयोग किया जाता है? तो एड्स के उपचार हेतु एंटी रेट्रोवायरल औषधियों का प्रयोग किया जाता है। वायरस जनित रोगों का समूह निम्न में से कौन सा है? तो पोलियो और डेंगू ये वायरस से होने वाले रोग हैं। निम्न में से किस रोग के वाहक मच्छर नहीं हैं? तो टाइफाइड मच्छर के द्वारा नहीं होता है, राइट आंसर हो जाएगा। 2005 तक राज्य में चिन्हित एड्स रोगियों की संख्या कितनी थी? तो ये उत्तर प्रदेश राज्य की संख्या है, तो बारह सौ चौरासी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, मानव हस्तक्षेप के कारण हुए पर्यावरण परिवर्तन का मानव स्वास्थ्य पर कैसा प्रभाव हो रहा है? तो मानव हस्तक्षेप के कारण पर्यावरण परिवर्तन पर मानव स्वास्थ्य पर जो है घातक प्रभाव हो रहा है, इसके बारे में आप समझ सकते हैं। एसपीएम किससे संबंधित है? तो एसपीएम वायु प्रदूषण से संबंधित है, राइट आंसर हो जाएगा। सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों से पृथ्वीवासियों को बचाने वाली गैस कौन सी है? तो ओजोन गैस जो है सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों से पृथ्वीवासियों को बचाती है। ध्वनि प्रदूषण को मापने की इकाई क्या है? तो डेसिबल ध्वनि प्रदूषण को मापने की इकाई है। निम्न में से कौन सा मनुष्य के रक्त में मिलने वाला प्रतिजन नहीं है? तो ओ मनुष्य के रक्त में मिलने वाला प्रतिजन नहीं है। रुधिर वर्ग ओ वाली स्त्री का विवाह रुधिर वर्ग ए बी वाले पुरुष से होने पर उत्पन्न शिशुओं में पाया जाने वाला रुधिर वर्गों की संभावना क्या हो सकती है? तो उनमें रुधिर वर्गों की संभावना 50 प्रतिशत हो जाएगी। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एबीओ रुधिर वर्ग का नियंत्रण करने वाले जीन विकल्पी संख्या अनुसार कितने होते हैं? तो तीन होते हैं। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए A B O. Next question देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, पादपों की आर्थिक महत्व की दृष्टि से अध्ययन की शाखा क्या कहलाती है? तो इसे हम आर्थिक वनस्पति विज्ञान के नाम से जानते हैं। इनमें से कौन सा पादप तेल उत्पादन नहीं करता है? तो अरहर तेल उत्पादन नहीं करता है, यह दाल का उत्पादन करती है। तो दोस्तों ये था साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट रिपीटेड क्वेश्चंस का वीडियो। आगे की सीरीज देखने के लिए चैनल पर बने रहिएगा। सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिए, कमेंट करके बताइए कैसा लगा वीडियो, शेयर जरूर करें, लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।